नमस्कार, मैं हूं अभिषेक त्यागी। आईपीएल 2022 याद होगा ना आपको? आईपीएल 2022 जब आया था, दो नई टीमें आई थी, गुजरात आई थी, लखनऊ आई थी। दोनों टीमों ने आते ही तूफान मचा दिया था। गुजरात ने तो भाई साहब ट्रॉफी जीतकर तो तहलका मचा दिया था। hardik pandya की वो जिस 2022 में मतलब टीम इंडिया ने भी ड्रॉप कर दिया। 2021 में जब hardik pandya की परफॉर्मेंस खराब हुई थी, टीम इंडिया से ड्रॉप कर दिए गए थे, मुंबई इंडियंस ने निकाल दिया था। ऐसा माना जा रहा था कि hardik pandya का करियर खत्म होने वाला है, hardik pandya को दोबारा से मौका मिलने नहीं वाला है। लेकिन क्या हुआ, गुजरात ने hardik pandya को कप्तान बनाया और hardik pandya का करियर एक बार दोबारा से पटरी पर आने लगा। 2022 में कप्तान बने, कमाल की परफॉर्मेंस करके दिखाई गेंद और बल्ले से हार्दिक ने, और गुजरात को चैंपियन भी बना दिया। तो hardik pandya क्या हुआ, खिलाड़ी से कप्तान भी बन गए। उससे पहले hardik pandya को कप्तान नहीं बनाया गया था, लेकिन 2022 में जैसे ही गुजरात को जीता hardik pandya गुजरात के कप्तान के साथ साथ टीम इंडिया के भी कप्तान बन गए। वहां भी hardik pandya को कप्तानी मिली। 2022 में भी गुजरात फाइनल में पहुंची। कुल मिलाकर बात यह कि ये दो साल जो थे गुजरात के, ये गोल्डन पीरियड था गुजरात का, कमाल की परफॉर्मेंस थी। अब यहां पर क्या था, अब यहां पर यह था कि hardik pandya leave GT join MI IPL 2024। Hardik Pandya चले गए मुंबई इंडियंस से। यह सबसे बड़ा स-, हा, मतलब गुजरात का जो एक कह सकते हैं कि बुरे दिन की जो शुरुआत हुई थी गुजरात की, वो हुई थी hardik pandya के जाने से, क्योंकि अब गुजरात की टीम का मालिकाना हक बदल गया है। अब, अ, अडानी साहब के पास गुजरात की टीम चली गई है, सीवीसी ग्रुप चला गया है, उसके बाद में आपके ashish nehra भी छोड़कर जा चुके हैं और भी कई दिग्गज लोग, अ, छोड़कर जा चुके हैं gujarat titans का साथ। अब गुजरात की टीम एक तरीके से बिखरती हुई, टूटती हुई नजर आ रही है। सबसे पहले hardik pandya ने गुजरात का साथ छोड़ा, तो hardik pandya ने जैसे गुजरात का साथ छोड़ा, गुजरात की टीम एक तरीके से बिखर गई। नेहरा 2024 में आपको पता होगा मैदान पर, बाउंड्री पर नजर नहीं आए जिस तरीके से पहले नजर आते थे, उस तरीके से नेहरा का आपको व्यवहार नजर नहीं आया होगा 2024 में, क्योंकि जब वो एक तरीके से टीम का कप्तान चला जाता है, जो एक, अ, रणनीतिक तौर पर जो एक टीम जीत रही होती है, वो चीजें बिखर जाती हैं। उसके बाद में ओनर लीव, पहले कप्तान ने गुजरात को छोड़ा, फिर मालिक ने गुजरात को छोड़ा, फिर कोच ने गुजरात को छोड़ा। मतलब गुजरात की टीम से लोग छोड़ते जा रहे हैं, छोड़ते जा रहे हैं, इसीलिए गुजरात बिखर गई है। पहले कप्तान ने छोड़ा जाहिर तौर पर, अ, 2024 में, फिर मालिक ने भी गुजरात को छोड़ दिया। पता नहीं हार्दिक के जाने के बाद क्या असर हुआ, म-, कप्तान ने छोड़ दिया, मालिक ने छोड़ दिया, उसके बाद में कोच भी छोड़कर जा रहे हैं। अब तो, अ, कह सकते हैं कि कोचिंग स्टाफ बदलने वाला है। अ, खबरें हैं कि yuvraj singh से चर्चा चल रही है। हो सकता है कि टीम मैनेजमेंट पूरा बदल जाए, हो सकता है कि कप्तान भी बदल जाए, हो सकता है कि पूरी टीम का स्ट्रक्चर बदल जाए, क्योंकि अभी तक जो हमें गुजरात नजर आती थी, ऊपर से नीचे तक जो गुजरात के पास मैच विनर खिलाड़ी नजर आते थे, अब ऐसा लग रहा है कि 2025 में वो गुजरात नजर नहीं आएगी जिस गुजरात का दबदबा था, जिस गुजरात से टीमें डरती थी, जिस गुजरात गुजरात को हम टॉप फाइव में देखते थे, वो गुजरात की टीम शायद आईपीएल 2025 में हमें नजर नहीं आएगी, क्योंकि तीन बड़े बदलाव गुजरात में हो चुके हैं और ये तीन ही ताकत किसी भी टीम को मजबूत बनाती है, एक अच्छा कप्तान, एक अच्छा मालिक और एक अच्छा कोचिंग स्टाफ। अब गुजरात के पास इन तीनों में से कुछ भी नहीं है। तो आपका गुजरात के इस आ, आ, कह सकते हैं कि जो डाउनफॉल रहा है इसको लेकर आपका क्या कहना है, कमेंट करके बताइएगा। और क्या आपको लगता है कि गुजरात की टीम अब उस तरीके की गुजरात नजर आएगी जैसे पहले आया करती थी, ये भी बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, क्योंकि अपडेट लगातार आईपीएल 2025 के मिलते रहेंगे। Thank you very much.